पूर्वांचल के बाहुबली नेता कहे जाने वाले dhananjay singh को एक मामले में दोषी करार दिया गया, जिसके बाद आज संभवतः हो सकता है 6 मार्च को उनको जो सजा है वो सुनाई जाए। आखिर कितने साल की जेल उन्हें होती है, इस पूरे वीडियो में हम आपको बताते हैं कि आखिर ये क्या मामला है, कौन से साल का ये मामला है और आगे चुनावी सफर कैसा होगा dhananjay singh का, क्योंकि क्या चुनावी करियर उनका खत्म होने जा रहा है। क्योंकि जो जनप्रतिनिधि कानून है वो ये कहता है कि अगर किसी भी व्यक्ति पर दो साल से ज्यादा की सजा मिलती है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। तो शुरुआत करते हैं और इसमें ये पूरा मामला साल 2020 का है, जहां नमामि गंगे प्रोजेक्ट के जो मैनेजर होते हैं अभिनव सिंघल, वो इस मामले को दर्ज कराते हैं और इसमें दो लोगों पर यह मामला दर्ज होता है। एक होता है संतोष विक्रम और दूसरा है dhananjay singh। अभिनव सिंघल ये आरोप लगाते हैं कि संतोष विक्रम नाम का शख्स उन्हें उनका अपहरण करके लेकर आता है और dhananjay singh के आवास पर लेकर जाता है, जो पूर्व सांसद हैं जौनपुर से, जौनपुर के बाहुबली dhananjay singh उनके आवास पर लेकर जाता है और वहां ले जाकर रंगदारी मांगी जाती है इस नाम पर कि नमामि गंगे प्रोजेक्ट में जो सामान इस्तेमाल किया जा रहा है वो कम गुणवत्ता का है और इसी नाम पर रंगदारी मांगी जाती है, जिस पर अभिनव सिंघल मना कर देते हैं, जिसके बाद ये पूरा मामला सामने आता है। अभिनव सिंघल ये मामला दर्ज कराते हैं, जिसके बाद अभी हाल ही में इस पूरे मामले में dhananjay singh को जो है दोषी करार दिया गया, जिसके बाद जो धाराएं उन पर लगी हैं उनसे तो कम से कम ये समझ आ रहा है कि एमपी एमएलए कोर्ट ने जो उनको दोषी दिया है उनसे जो धाराएं लगी हैं उनसे ये समझ आता है कि दो साल से ज्यादा की सजा ही होगी, यानी कि चुनाव आगे वो नहीं लड़ पाएंगे। कौन कौन सी धाराएं हैं वो भी आप समझ लीजिए, तीन सौ चौंसठ, तीन सौ छियासी, पांच सौ चार, पांच सौ छह, एक सौ बीस बी। तीन सौ चौंसठ, तीन सौ चौंसठ ये कहती है कि अपहरण या हत्या के उद्देश्य से अपहरण के केस में दर्ज ये किया जाता है और दस साल तक की सजा इसमें होती है। तीन सौ छियासी में भी ऐसा ही होता है, रंगदारी मांगी जाती है जिसमें वसूली की जाती है, उसमें भी दस साल तक की सजा। वन ट्वेंटी बी भी कुछ ऐसी ही, यानी कि दस साल तक की सजा तो आप मानकर चलिए कि dhananjay singh को हो ही सकती है। ऐसे में क्या अब उनकी पत्नी है वो चुनाव लड़ने वाली हैं? हालांकि हाल में भी उनकी पत्नी जो है राजनीतिक करियर की अपनी शुरुआत कर चुकी है, तो उनकी पत्नी चुनाव लड़ती हैं। dhananjay singh jaunpur के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि वो धन, वो जो हैं जौनपुर का एक्स फैक्टर है। कोई भी चुनाव हो, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो, dhananjay singh के इर्द गिर्द ही घूमता दिखाई देता है। इसीलिए dhananjay singh भले ही जेल में चले जाएं, पहले भी उन्होंने एक चुनाव जो अपना जेल से जीता है, ऐसे में भले ही वो जेल में चले जाएं, लेकिन जौनपुर, जौनपुर के चुनाव पर उनका असर जरूर पड़ेगा। लेकिन अब देखना यह है कि अगर वो जेल जाते हैं, उनकी पत्नी को ये सिंपैथी वाला वोट आखिर कितना मिल पाता है।